dyanandsarswati Ganga तट के किनारे पर रहते थे। उनके बगल में एक गुस्सैल साधु रहते थे। जब जब स्वामी जी की कुटिया के सामने से वह साधु जी जाया करते थे, उनको अपशब्द बोला करते थे। उनके शिष्य, स्वामी जी के शिष्य बताते थे कि ये तो आपके बारे में अपशब्द बोला करते हैं। स्वामी जी के यहाँ फल आता रहता था, उनके भक्त लाते रहते थे। जब एक बार स्वामी जी ने उनकी कुटिया पर अपने भक्तों से फल और मिष्ठान भिजवाया तो उन्होंने उसको दरकिनार कर दिया और भेज दिया। फिर स्वामी जी ने अपने भक्तों को भेजा और कहा कि आप आइए। स्वामी जी के बगल में जब वो आए तो स्वामी जी ने कहा कि आप ऐसा है कि ये मिष्ठान और प्रसाद ग्रहण कर लीजिए। कहा कि मैं तो आपको गाली देता हूं, अपशब्द बोलता रहता हूं। स्वामी जी ने कहा इसीलिए तो मैं आपको यह फल और मिष्ठान दे रहा हूं कि आपको आपकी जितनी ऊर्जा व्यर्थ होती है हमें गाली देने में, कम से कम वह ऊर्जा फिर से आपके शरीर में आ जाए और आप पुनः वही कार्य कर सके। जो साधु गुस्सैल साधु थे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और सीधे स्वामी जी के चरणों में आ गिरे।